Hello friends, welcome to your my YouTube channel. दोस्तों आज हम सीखेंगे, आज हम बात करेंगे दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि जो हम building या कंस्ट्रक्शन या घर का जो काम करवाते हैं उसमें जो फिनिशिंग में जो टाइल का एक बड़ा बहुत बड़ा रोल होता है दोस्तों, कि सुंदर दिखने में कि building सुंदर लगे और जो घर है उसकी सुंदरता अगर टाइल अच्छे से लगी हो तो और दुगुन दुगनी हो जाती है। ये तो आप सबको पता ही होगा दोस्तों। तो दोस्तों डेकोरेशन में और मतलब building को सुंदर लगने में इसका टाइल का बहुत बड़ा रोल होता है। दोस्तों आज हम उसी के बारे में बात करेंगे, सीखेंगे कुछ जो importants चीज़ें हैं कि हमें उन चीज़ों का पता होना चाहिए साइट पे। तो दोस्तों टाइल जो लगवाते हैं उसमें सबसे पहली चीज़ है कि जो टाइल की क्वालिटी है, जो टाइल की जो क्वालिटी है वो प्रीमियम क्वालिटी की प्रीमियम होनी चाहिए, कि उसका एक ग्रेड की होनी चाहिए। क्योंकि एक्चुअली क्या होता है, जब हम दुकान पे जो है शॉप पे जाते हैं टाइल को लेने के लिए, तो जो दुकानदार हमें एक क्वालिटी दिखा देता है, जब हमें हम उसको डन कर देते हैं देन आफ्टर वो मतलब कि गोदाम वगैरह से वो चीज़ को चेंज भी कर देता है। कई बार होता है क्योंकि दुकानदार को पता चल जाता है कि इस कि उनको उतना तो गैस कर लेता है कि इस जो लेने आया है उसको इतना इस चीज़ का नॉलेज है भी नहीं है। अगर उसको नॉलेज है तो उसको परफेक्ट माल माल दे देता है, अदरवाइज उसको सेकंड भी दे देता है। ऐसा भी होता है दोस्तों। तो हमें वो चीज़ वही चीज़ देखनी है कि जो आप उसको आपने वहाँ पे चूज किया है, जो उसका बॉक्स होगा, बॉक्स के ऊपर एक टैग लिखा होता है कि प्रीमियम है जो भी है, और जब देन आफ्टर जब आप वहाँ पे गोदाम में उस चीज़ को लेने जाओ तो वही चीज़ सेम टैग उसी ऊपर लिखा होना चाहिए, उसी का जो मैन्युफैक्चरिंग डेट वगैरह जो भी चीज़ है जो वहाँ पे आपने पास की है वही चीज़ उसके ऊपर, मतलब कि जो जो चीज़ आपने वहाँ पे देखी है, जो बॉक्स है, टाइल का बॉक्स होता है उसके ऊपर एक टैग लिखा होता है, तो जिसने जो से बॉक्स से आपको निकाल के वो दिखाता है सेम वही टैग उसके ऊपर भी होना चाहिए। मतलब कुल मिला के बात यही है। ठीक है दोस्तों, ये एक बहुत बड़ी याद रखने वाली बात है। और दूसरी चीज़ जो है दोस्तों, टाइल में बैंड। एक्चुअली क्या होता है दोस्तों, टाइलों में आजकल बहुत ज़्यादा बैंड आता है, जिसकी वजह से जो फिनिशिंग है अच्छी नहीं आ पाती है। टाइल एक्चुअली बैंड होता है क्या दोस्तों, क्या होता है जब हम मतलब कि टाइल का जो कॉर्नर होते हैं वो आपस में मिलने चाहिए, बट वो जब जो टाइलें बैंड होती हैं जो सेकंड क्वालिटी की होती हैं या थर्ड क्वालिटी होती हैं, तो उसमें जो कॉर्नर है आपस में मिल नहीं पाते हैं। तो अगर हम उसको कॉर्नर से मिलाते हैं तो जो टाइल के जो सिरा है वो बीच से उड़ जाता है, अगर बीच से मिलाते हैं देन कॉर्नर से वो जॉइंट नहीं मिल पाते हैं। तो ये भी बहुत बड़ी चीज़ है, याद रखने वाली चीज़ है कि जो मिस्त्री होता है, मिस्त्री को हम बोल दें कि टाइलों को पहले चेक कर लें या खुद ही भी चेक करें कि टाइल कहीं ज़्यादा बैंड तो नहीं है। हल्का फुल्का अगर बैंड है तो चल जाएगा, और अगर ज़्यादा बैंड है, अगर कुछ एक दो टाइलों में है तो दोस्तों उसको हम साइडों में ले सकते हैं, उसको बीच में ना लेके। जो अगर कुछ बाय द वे अगर कुछ टाइलों में अगर बैंड है तो उसको हम बीच में ना लगवा के साइडों में कहीं लगवा सकते हैं, जिस तरफ वो हाइट होती हो, अगर कुछ आता अलमारी वगैरह जो साइडों में, या फिर उसको हम स्कार्टिंग में भी ले सकते हैं।
जो बैंड वाली टाइलें होती हैं उसको हम स्कार्टिंग ले सकते हैं और जो साफ़ टाइलें होती है उसको हम बीच में फ्लोरिंग लेके लगवा सकते हैं। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। और जो दोस्तों आजकल जो टाइलें हैं दोस्तों उसमें एरो आता है पीछे पीछे और एरो के हिसाब से हम टाइल लगवाते हैं, जो कि इसके ऐसे ही लगवाना चाहिए। और दोस्तों मतलब कि एरो के हिसाब से जब हम लगवाते हैं तो रेसे से रेसा मिलता है। अदरवाइज़ ऐसा होता है कि सभी जो मिस्त्री होते हैं वो परफेक्ट नहीं होते हैं, कोई टाइल एरो के हिसाब से, कोई ऐसे ऐसे करके वो जो फ्लोरिंग है जो रेसे से रेसा मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता। बाद में वो चीज़ इतनी मतलब जो फिनिशिंग इतनी अच्छी नहीं आ पाती है, तो मिस्त्री को बोले कि एरो के हिसाब से ही टाइलों को लगाएँ, जिससे जो फ्लोर की जो फिनिशिंग है वो अच्छे से आए। ठीक है दोस्तों, और रेसे से रेसा मिले देन बिकॉज उसे उसी फ्लोरिंग की जो है डेकोरेट अच्छा लगेगा, मतलब फ्लोरिंग की फिनिशिंग अच्छी आएगी। और आल कॉर्नर जॉइंट्स प्रॉपरली, जो जॉइंट्स हैं बिल्कुल यही ध्यान रखना है कि जो मिस्त्री आपके वहाँ पे काम कर रहा है साइट पे या घर पे जहाँ पे व्हाटएवर, कि उसको बोलो कि चारों जॉइंट्स है जो आपस में प्रॉपरली मिलने चाहिए, जॉइंट्स बिल्कुल भी कटना नहीं चाहिए, रेसे रेसा मिलना चाहिए। ठीक है, और ये भी चीज़ बहुत रखने वाली बात है। और ग्राउटिंग, जो अपना टाइल का जो काम होता है फिनिशिंग होने के बाद ग्राउटिंग करते हैं, और जो ग्राउटिंग करते हैं दोस्तों वो सेम उसी कलर का करवाएँ जिस कलर का आपकी टाइल है। ये भी बहुत याद रखने वाली बात है कि सेम उसी कलर का बोलो कि बिल्कुल सेम वही चीज़ वही कलर होना चाहिए जैसे आपकी टाइल हो गए। <clears throat> ठीक है दोस्तों, और उसके बाद जो जब टाइल लगती है, when tile लगनी, जब टाइल लगती है दोस्तों तो उसके ऊपर हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम वहाँ पे एक बाउंड्री लाइन या उसको बोल दें कि उस एरिया में जहाँ पे टाइल कच्ची है तो उस एरिया में ना चले कोई भी जाए, क्योंकि बिकॉज अगर टाइल के ऊपर अगर कच्ची टाइल है उसके ऊपर पैर रखा जाता है तो टाइल दोस्तों वो जो टाइल है ना दब जाती है और उससे जो फिनिशिंग है वो अच्छी नहीं आ पाती है, क्योंकि वो टाइल जब दब जाएगी और उसमें अप डाउन जो और टाइलों का जो लेवल होगा और उस टाइल का लेवल होगा डाउन हो जाएगा, तो वो चीज़ बड़ी फिर उसको दोबारा निकाल के तोड़वा के कैसे करना पड़ता है वो बड़ी दिक्कत आती है। तो ध्यान रखना होता है कि जब तक टाइल पक्की ना हो जाए, चौबीस घंटे टाइम ना हो जाए तो उस एरिया में ना चले। और स्कार्टिंग दोस्तों, जो स्कार्टिंग होती है, स्कार्टिंग बहुत अच्छा रोल प्ले करती है बिल्डिंग को सुंदर लगने में। चार इंची की स्कार्टिंग होती है, और चार इंची की भी होती है दोस्तों, तीन इंची भी होती है, वो तो अपने अपने हिसाब से होता है। बाकी जो आजकल बिल्डिंगों में घरों में तो चार इंची की स्कार्टिंग ही लगवाते हैं। और स्कार्टिंग में भी वो चीज़ कर लेते हैं दोस्तों, जो टाइल आपकी बॉक्स हैं उसमें जो कटी मतलब टूटी फूटी जो टाइल होती है या फिर जो बैंड वाली टाइल है उनको हम स्कार्टिंग में हम यूज़ कर सकते हैं। ये भी एक बहुत वो है। और जॉइंट Tile Fixing जॉइंटलेस, आजकल जो ग्रुप देते थे पहले तो वो नहीं देते हैं क्योंकि उसमें जो है डस्ट वगैरह घुस जाता है, वो चीज़ बाद में अच्छी नहीं लगती है, फिनिशिंग मतलब जो है क्लीनिंग जो प्रॉपरली नहीं होती है। तो आजकल तो जो टाइल की जो हम लगवाते हैं तो जॉइंटलेस Tile Fixing कराते हैं, जो कि एक बहुत अच्छा लगता है डेकोरेशन में, फिनिशिंग में। तो दोस्तों ये कुछ चीज़ें थी, इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो कि हमें याद होना चाहिए, पता होना चाहिए इन चीज़ों का।
और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, धन्यवाद।